गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही शानदार और इंटरेस्टिंग ऐप के बारे में, जो है MP3 cutter यानी कि MP3 cutter it means अगर कोई आप गाना डाउनलोड करते हो या उस गाने को काटना चाहते हो, उसको क्रॉप करना चाहते हो किसी एक पोजीशन पे, पर्टिकुलर पोजीशन पे, तो आप कर नहीं पाते, उसकी वजह से आप कोई RINGTONE नहीं सेट कर पाते। हो सकता है कि कोई गाने पे आपको डांस करना हो, लेकिन आप गाने के बीच के कुछ लाइंस को, कुछ पॉइंट्स को आप कट करना चाहते हो, तो by through the M P three cutter आप बहुत ही ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं और इसे यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल ही फ्री। सो मैं आज आपको वही बताने वाला हूँ कि कैसे ये आप काम कर सकते हो। आपको कुछ नहीं करना, आप सीधे प्ले स्टोर पे जाइए और बी श्योर अबाउट दैट कि आपका इंटरनेट कनेक्शन ऑन होना चाहिए। ओके, आप यहाँ पर सिर्फ टाइप करोगे M P three cutter, M P three cutter. Okay, जैसे ही आप MP3 cutter का लिख कर और वहाँ पर सर्च करोगे, आपको यहाँ पर बहुत सारे ऐप्स अवेलेबल होंगे, लेकिन आपको ये बहुत सारे ऐप्स में वो फैसिलिटी और वो परफेक्टनेस नहीं मिलेगी जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। जिस ऐप में आपको क्या करना है, जिस ऐप पे मैं बताने जा रहा हूँ ये बिल्कुल फ्री है और ये बहुत ही कंफर्टेबल ऐप है। Audio M P three cutter, mix converter and ringtone maker, ये ऐप आपको दिख जाएगा प्रॉपरली। आपको उसे इंस्टॉल करना है। मैंने बताया आपको कि देखिए, मैंने पहले ही इसको डाउनलोड डाउनलोड करके रखा हुआ था, इसलिए यहाँ पर अनइंस्टॉल और ओपन दिखा रहा है। आप जैसे ही इसको क्लिक करोगे, अगर आपके सिस्टम में पहले से इंस्टॉल नहीं है, आपके मोबाइल में पहले से इंस्टॉल नहीं है, तो आपको इंस्टॉल का ऑप्शन वहाँ पर शो करेगा। मैंने यहाँ पर ओपन कर लेना है इसको। मैंने जैसे ही इसे ओपन किया, ये आपको दिख रहा होगा सामने मेरे कि आपको ये एक ऑप्शन सामने नज़र आ गया। ओके, सो अब हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर कुछ ऐप्स के बारे में और यहाँ पर इसके रिलेटेड फीचर्स के बारे में कि इसमें क्या-क्या ऑप्शन मिलता है। पहले तो आपका ट्रिम ऑडियो मिल जाता है, मिक्स ऑडियो कर सकते हो आप इससे, कोई भी ऑडियो मर्ज कर सकते हो इसमें, टैग इसमें एडिट कर सकते हो, रिकॉर्डिंग कर सकते हो, ऑडियो कन्वर्टर कर सकते हो, यानी कि आप अपनी आवाज़ को भी डिफरेंट डिफरेंट मोड में चेंज कर सकते हो, वीडियो से ऑडियो चेंज कर सकते हो। ओके, तो अब हम यहाँ पर एक सॉन्ग सेलेक्ट करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे एक सॉन्ग को ट्रिम कर सकते हैं, आप उसको काट सकते हैं किसी भी एक पोजीशन पे। मैंने ट्रिम ऑडियो पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही मैं ट्रिम ऑडियो पर क्लिक करूँगा, मेरे सामने जो मेरे सिस्टम में पहले से डाउनलोडेड सॉन्ग्स हैं, MP3 सॉन्ग्स हैं, उनकी एक लिस्ट आपको शो करने लगेगी। ओके, जैसे ही मैंने देखा, मुझे यहाँ पर कोई भी एक सॉन्ग सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आ, मैंने एक सॉन्ग सेलेक्ट कर लिया कि प्रणाम दो, ये एक सॉन्ग है हमारा, ठीक है। तो हो सकता है आपके सिस्टम पे कोई एडवर्टाइजमेंट वगैरह आए, लेकिन आपको उसको कट कर लेना है, ठीक है।
अब आप एक्सेल का काम आसानी से अपने फ़ोन से कर सकते हैं।
ये बिल्कुल ही फ्री है, आपको इसके लिए कोई भी चार्जेस नहीं देने, इसके लिए कोई भी पैसे खर्च नहीं करने। ओके, अब मुझे ये जो सॉन्ग है उसको प्रॉपरली एक पोजीशन पे सेट करना है, यानी कि मैं पहले सॉन्ग को प्ले करके चेक करूँगा कि इसमें कहाँ से कहाँ तक आपको सॉन्ग चाहिए। तो मैंने सॉन्ग को प्ले कर देना है, मैं प्ले करके एक बार चेक कर रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए कि आपको चाहिए सॉन्ग आगे की साइड में, और ये आप चाहते हो कि इतना ट्रिम हो जाए, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आगे की ये जो म्यूज़िक आ रही है आप उसको ट्रिम करना चाहते हो, तो ये आपका स्टार्टिंग पोजीशन है और ये आपका एंड पोजीशन है, ठीक है। राइट साइड वाला आपका एंड पोजीशन है और स्टार्टिंग वाला जो दिख रहा है आपको ये स्टार्टिंग पोजीशन है। तो आपको उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर बस इसको हाथ से ही आपको स्क्रॉल करके इसको सेट करना है। चाहो तो आप जितना गाना चाहते हो उतना गाना आप करो। आप उसको फिर प्ले करके भी चेक कर लीजिए कि कितना आपने कट करना है, ठीक है। अभी भी म्यूज़िक आ रहा है तो मैं चाहता हूँ कि इसका गाना और थोड़ा सा कट हो जाए। मैंने इसको और थोड़ा आगे बढ़ा दिया, ठीक है, और इसको और पीछे की तरफ सेट कर दिया। फिर से मैं एक बार ऑडियो प्ले करूँगा, ठीक है। ठीक है, तो मुझे ये गाना समझ में आ गया कि ये यहाँ से मुझे स्टार्टिंग से कट करना है। और कितना स्टूडेंट्स आपको कितना चाहिए, ऊपर आपका ये टाइमलाइन में मीटर मिनट शो कर रहा है, 15 minute, 30 minute, 45 minute, 1 minute, 115, 1 minute 15 second. तो इस तरह से मैंने यहाँ पर सिर्फ 45 मिनट से लेके 115 तक अपने सॉन्ग को क्रॉप करना है। तो मैंने बस पोजीशन सेट कर लिया। अब यहाँ पर सबसे ऊपर देखने पे आपको मिलेगा यहाँ पर ट्रिम का एक लिखा हुआ है, सबसे टॉप पे देखिए टी आर I am लिखा हुआ है, मैंने उसको वहाँ पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप अपने जो फाइल है उसका एक नेम रखोगे, ठीक है। आप फाइल का नेम रख लीजिए कोई भी, जैसे मैंने आ, मैंने इसका नाम रख लिया MP3_cutter, ठीक है। MP3_cutter मैंने बस इसलिए रख लिया कि आपको समझ में आया कि मैंने एम पी थ्री कटिंग करके इसको किया हुआ है, ठीक है। मैंने इस फाइल को क्या किया, ओके कर लिया। अब मैं चाहूँ तो उस सॉन्ग जो मैंने कट किया है उसको प्ले करके यहाँ पर चेक कर सकता हूँ, ठीक है।
परफेक्ट साथी की है खोज जीवन साथी डॉट कॉम है ना अब बिना अपना फोन नंबर शेयर कर।
फिर से एक एडवर्टाइजमेंट आ रहा है। इंटर, इंटरनेट अगर आपका एक्टिव रहता है तो ये प्रॉब्लम आती है, ठीक है। अब देखिए जो मैंने सॉन्ग कट किया है उसका प्ले हो रहा है। तो I think आप ये बात समझ चुके हैं कि हमने एक सॉन्ग को कैसे कट करना है, कैसे आप उसे क्रॉप कर सकते हैं। अब मैं आपको ये दिखा दूं कि ये सॉन्ग सच में कट हुआ है कि नहीं, ये आपकी मेन मेमोरी, मेमोरी में गया है कि नहीं, तो ये भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो मैंने सीधा अपने फाइल मैनेजर को ओपन कर लेना है। फाइल मैनेजर में जाकर मैं आपको मैंने दिखाना है कि अभी मैंने जो सॉन्ग कट किया है वो सॉन्ग वहाँ पर शो कर रहा है कि नहीं। मैं म्यूज़िक में जाऊँगा और मैंने जो अभी सॉन्ग कट किया था MP3_cutter, वो यहाँ पर आपका प्रॉपरली शो कर रहा है। आप चाहो तो यहाँ पर सेंड भी कर सकते हो, इसको सेलेक्ट करने के बाद इसे मूव कर सकते हो, यहाँ पे चाहो तो डिलीट भी कर सकते हो। ओके, तो I think आज आपको ये जो ऐप मैंने बताया MP3_cutter, इसके बाद इसको यूज़ करने के बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और ये जो सॉन्ग हमने कट किया, इसके साथ साथ आप ऑडियो मर्ज भी कर सकते हो, रिकॉर्डिंग कर सकते हो, आवाज़ कन्वर्ट कर सकते हो डिफरेंट टाइप के मोड्स में, और ये बिल्कुल फ्री है, इसके लिए आपको कोई चार्जेस नहीं देने। सो यूज़ it and अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए मेरा वीडियो, और प्लीज़ अपना वैल्यूबल कमेंट्स ज़रूर राइट करिए, इससे हमें थोड़ा सा इंस्पिरेशन मिलता है। Okay, so thank you very much, have a nice day, enjoy your day, thank you.